अदानी ग्रुप को NSE और बीएसई से कुछ राहत मिली है। दोनों एक्सचेंज ने ग्रुप की फ्लैगशिप कंपनी अदानी एंटरप्राइजेस को अतिरिक्त सर्विलांस फ्रेमवर्क से बाहर कर दिया। 6 फरवरी को अदानी पोर्ट्स और अंबुजा सीमेंट सहित अदानी एंटरप्राइजेस को अतिरिक्त सर्विलांस फ्रेमवर्क में रखा गया था। सर, इस सर्विलांस से, निगरानी से बाहर आने से क्या होगा, क्या असर होगा?
सर्विलांस में डाला गया था अडानी इंटरप्राइजेस को उस समय जबकि अडानी इंटरप्राइजेस के शेयर में तेज गिरावट हो रही थी, काफ़ी ट्रेडिंग हो रही थी, शॉर्ट सेलिंग के रिस्क भी थे और आमतौर पर जब आ, किसी स्टॉक को सर्वेलांस मैकेनिज्म में डाला जाता है NSE में तो ट्रेड करने वालों को ज़्यादा मार्जिन देना पड़ता। आप लंबे समय तक सौदा तैयार नहीं रख सकते, खड़ा नहीं रख सकते, उसे आ, उसके लिए मार्जिन ज़्यादा देना पड़ता है। अब सर्विलांस नेटवर्क से बाहर, सिस्टम से बाहर आने के बाद अडानी के स्टॉक्स में सामान्य रूप से ट्रेडिंग हो सकेगी। ये आमतौर पर ट्रेडर्स की दृष्टि से एक सकारात्मक खबर है जिसका जिसका भी असर हमें कल बाजार से पता चलेगा।
इस बीच अदानी ग्रुप के मुंद्रा पावर प्लांट पर भारी कर्ज चिंता का विषय बना हुआ है। ग्रुप पर भारी पड़ रहा है ये कर्ज। मुंद्रा पावर प्लांट पर करीब एक दशमलव आठ अरब डॉलर का घाटा है और पावर प्लांट की कुल देनदारी उसकी संपत्तियों से ज़्यादा हो गई है, इसलिए ये चिंता गहरा रही है। सर, इसको लेकर लगातार सवाल क्यों उठ रहे हैं?
ये सब ये एक किस्म की फॉल्ट लाइन है अडानी समूह में मुंद्रा पावर प्लांट। इसको लेकर ब्लूमबर्ग की खबर आई है। इसके बाद बाजार में तमाम औपचारिक और अनौपचारिक रूप से चर्चा चल रही है कि अडानी समूह ने अपने घाटे को घाटे के बावजूद 1.8 बिलियन डॉलर के आसपास के लॉसेज हैं आ, के लाइबिलिटीज़ हैं एसेट से ज़्यादा, उसके बाद भी अडानी समूह ने मुंद्रा पावर प्लांट के जरिए करीब करीब एक बिलियन डॉलर का डेट लिया, जो कि क्रिएटिव डेट फिनांसिंग थी। कई अलग अलग तरीकों से कर्ज लिया है। इसमें से बहुत सारा ऐसा कर्ज है जिसे चुकाने के लायक क्षमताएं मुंद्रा पावर प्लांट के पास और अडानी समूह के पास नहीं है। अडानी समूह की तरफ से आधिकारिक रूप से इसमें कुछ कहा नहीं गया है, लेकिन जैसा हम आपको शुरुआत से बार बार बता रहे हैं कि अडानी समूह की अलग अलग कंपनियों पर जो कर्ज है वही समूह की सबसे बड़ी कमजोरी है, सबसे बड़ी मर्ज है। और मुंद्रा पावर प्लांट अडानी समूह के पावर प्लांट के कंपनियों में सबसे महत्वपूर्ण है और वहाँ से ये निकलती हुई खबर बॉन्ड निवेशकों को परेशान करेगी। अब आप यहाँ से तार जोड़ सकते हैं कि भारत में भारत की एजेंसी इक्रा ने आखिर अडानी समूह के की साख को स्टेबल से घटाकर निगेटिव क्यों किया था, क्योंकि जगह जगह कई जगह अलग अलग कंपनियों में कर्ज के खतरे के बल्ब जल रहे हैं।
चलिए, एक और अपडेट अदानी ग्रुप से जुड़ा। ऑस्ट्रेलिया में अदानी ग्रुप के निवेश को लेकर ऑस्ट्रेलिया की तरफ से कहा गया है कि उनके देश में ग्रुप का कारोबार सफलतापूर्वक चल रहा है और ऑस्ट्रेलिया में अदानी ग्रुप सबसे बड़ा भारतीय निवेशक बना हुआ है।